नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। UP B.ED entrance exam 2022 conduct हो चुका है 6 जुलाई को और उम्मीद करते हैं कि आप सभी का पेपर अच्छा हुआ होगा। 5 अगस्त को आपका रिजल्ट आ जाना है और 10 अगस्त से काउंसलिंग आपकी स्टार्ट हो जानी है। तो इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एक्सपेक्टेड अनुमानित कितना आपको कम से कम अंक आपके होने चाहिए, कितना cut off जा सकता है। सरकारी या फिर एडेड की जो सीटें होती हैं, जहाँ पर सरकारी फ्री सीटें होती हैं, मतलब फ़ीस नाम मात्र की होती है, जबकि प्राइवेट कॉलेज में फ़ीस ज़्यादा होती है, बल्कि बहुत ज़्यादा होती है अगर कंपेयर करेंगे तो। मेल और फीमेल दोनों का अलग अलग यहाँ पर आपको हम cut off बताने वाले हैं। वन थर्ड की नेगेटिव मार्किंग थी, पेपर का लेवल ठीक ठाक था, टोटल 200 प्रश्न और 400 नंबर के करने थे। तो यहाँ पर 400 नंबर में लगभग कितने आपके नंबर होने चाहिए, एक बार हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं लगभग सीटें कितनी है। विज्ञान वर्ग और कला वर्ग में सीटें कितनी हैं। तो विज्ञान वर्ग में जनरल के लिए ग्यारह सौ पचासी सीटें हैं, ओबीसी के लिए 612 सीटें हैं, ईडब्ल्यूएस के लिए 230, 10 परसेंट के लगभग। इसके बाद एससी के लिए 472, एसटी के लिए 45। यहाँ पर ध्यान आपको ये देना है कि जो जनरल मतलब 40 परसेंट हो गया, 50 से 40 और 10 परसेंट ई डब्ल्यू एस का कोटा हो गया, ओबीसी का 27 परसेंट, एस सी का 21 परसेंट और एस टी दो परसेंट। ये वर्टिकल रिजर्वेशन बता रहा हूँ मैं आपको, ऊर्ध्वाधर आरक्षण, अगर आप समझ पा रहे हो। क्षैतिज आरक्षण में जो होता है पीएच और जो ब्लाइंड वाले बीएल, ये दो आपके क्षैतिज वाले हैं। बाकी ये जो सभी हैं general OBC, SC, ST, EWS, इतने आपके जो है वर्टिकल रिजर्वेशन के अंतर्गत आते हैं, जिसमें सीटों का बंटवारा किस प्रकार से होता है हमने आपको बता दिया। अब अगर यहीं पर हम बात कर लें जो कला वर्ग है उसमें कितनी सीटें हैं जनरल के लिए ट्वेंटी, माफ़ी चाहूँगा two seven five zero, OBC के लिए one four eight five, चौदह सौ पचासी, एस सी के लिए ग्यारह सौ पचपन, ई डब्ल्यू एस के लिए पाँच सौ पचास, एस टी के लिए एक सौ दस। तो जितनी सीटें होंगी उसी तरह से cut off भी जाएगी अलग अलग कैटेगरी के लिए। और एक चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान देना है कि जो फीमेल और मैरिड कैंडिडेट हैं आपके लिए जो है फादर साइड का कास्ट सर्टिफिकेट मान्य होगा। ईडब्ल्यूएस में जो विवाहित महिलाएं हैं उनके लिए दिक्कत नहीं है, उनका पति पक्ष का चल जाएगा, पति पक्ष के आय के आधार पर। और अगर अविवाहित है तो पिता पक्ष के आय के आधार पर उनका पिता वाला चल जाएगा, विवाहित है तो पति वाला। बट जो कास्ट सर्टिफिकेट है विवाहित महिलाओं के लिए, आपके लिए पिता पक्ष का ही कास्ट कास्ट सर्टिफिकेट लगता है। पुराना हो थोड़ा तो भी चल जाता है, लेकिन पिता पक्ष वाला ही मांगते हैं वो लोग काउंसलिंग के समय।
ठीक है, चलिए अब यहाँ पर देख लेते हैं लगभग कितना cut off जा सकता है। और ये अनऑफिशियल cut off आपको बताने वाले हैं, ऑफिशियल cut off आपके रिजल्ट के साथ में आएगा। अच्छा, एक चीज़ यहाँ पर देख लीजिए, जो वेटेज मिलता है, आप सभी को पता है कि कुछ वेटेज का भी प्रावधान होता है, आपने कहीं से पढ़ाई की है। इसके अलावा स्पोर्ट्स का अलग कुछ अंक मिल जाते हैं आपको, एनसीसी का अलग मिल जाता है, फ्रीडम फाइटर है कुछ उसके अंक अलग से मिलते हैं, अंक मिलता है इसमें, वेटेज के मार्क्स मिलते हैं, मतलब प्रेफरेंस नहीं बल्कि अंक मिलते हैं इसमें। और जितने आपके अंक रहेंगे रिटन एग्जाम में उसमें ये आपके नंबर जुड़ जाते हैं। ठीक है, यहाँ तक सभी को क्लियर है। चलिए अब यहाँ पर देख लीजिए, सबसे पहले हम यहाँ पर मेल के लिए बात करेंगे, उसके बाद फिर फीमेल के लिए। मेल के लिए जनरल कैटेगरी में 250 के अगर आप आसपास हैं तो आपको सरकारी या फिर एडेड की सीट मिल सकती है। 250 या फिर 250 से ज़्यादा है तो आपको सीट मिल जाना चाहिए सरकारी। ये मैं आपको मिनिमम cut off बता रहा हूँ, इससे कम जाने के चांस कम रहेंगे, थोड़ा इससे ज़्यादा प्लस माइनस थोड़ा बहुत हो सकता है, प्लस माइनस 2 3 4 अंक आप कर लीजिएगा। ओबीसी है, अगर मेल कैंडिडेट हैं तो 245 के आसपास सरकारी सीट के लिए लगभग इतनी cut off जा सकती है। एससी हैं, मेल कैंडिडेट हैं 220 के आसपास या फिर 215 कर लीजिए इसको, 215 के आसपास, 215। एसटी अगर है तो यहाँ पर 190 के आसपास तो आपको सरकारी सीट मिल जाना चाहिए। ईडब्ल्यूएस अगर आप हैं तो आपके लिए 235 नंबर पर भी आपको सरकारी या फिर एडेड की सीट मिल सकती है। यहाँ तक सभी को क्लियर है। पीएच और बीएल का हम आपको लास्ट में बताएंगे। एक बार हम लोग वर्टिकल रिजर्वेशन के अंतर्गत मेल और फीमेल का अलग अलग देख लेते हैं, उसके बाद हम बात करेंगे पीएच के लिए। पीएच के लिए बहुत कम जाएगी, पीएच बीएल के लिए बहुत कम जाएगी। ठीक है, तो मेल कैंडिडेट के लिए general OBC, SC, ST, EWS, general के लिए 250 के लगभग या फिर इससे ज़्यादा, ओबीसी 245, एससी 215, एसटी 190 और ईडब्ल्यूएस में 235 नंबर। चलिए इसके बाद हम लोग बात करेंगे फीमेल के लिए। अभी हम लोग मेल के लिए देख रहे थे, तो फीमेल कैटेगरी में बस आपको थोड़ा थोड़ा कम करके देख लेना है। जैसे हमने आपको बताया 250 जनरल के लिए, तो फीमेल में आप यहाँ पे 240 तक मान सकते हैं कि आपको सरकारी या फिर एडेड की सीट मिल सकती है। ओबीसी में 235 तक, एससी में 200 नंबर तक, एसटी में 175 के आसपास तक, ईडब्ल्यूएस में 230 या फिर 225 के आसपास, 225 से 230, 225 से 230 के बीच में लगभग जा सकती है। एक बार फिर से देख लीजिए, फीमेल कैटेगरी में जनरल 240, ओबीसी 235, एससी 200, एसटी 175 और ईडब्ल्यूएस में 225 से 230 के बीच में। जितना मैं आपको ये expected cut off बता रहा हूँ, मेरे हिसाब से ये cut off मिनिमम है, इससे कम जाने के चांस बहुत कम रहेंगे। इससे थोड़ा सा दो चार नंबर ज़्यादा भी जा सकता है, कम भी जा सकता है, बट जो पेपर का लेवल रहा है, आप लोगों ने जिस प्रकार से पेपर दिया है उस हिसाब से नहीं लग रहा है कि इससे कम cut off आने वाली है। जितना हमने मेल के लिए बताया है अभी इसके पहले, और जितना भी हम यहाँ पर फीमेल के लिए बता रहे हैं, तो अब आप यहाँ पर समझ सकते हैं कि थोड़ा सा आपको दो चार नंबर, तीन चार नंबर आपको प्लस माइनस लेके चलना है। बाकी आपको कितना लग रहा है ये आप भी बता सकते हैं कमेंट करके। चलिए अब यहाँ पर देख लीजिए, पीएच या फिर बीएल कैंडिडेट अगर है तो आपके लिए मेरे हिसाब से 125 के अगर आप आसपास हैं तो भी आपको सरकारी या फिर एडेड सीट मिल सकती है। 125 के आसपास, 125 से या फिर अधिकतम 130 तक। अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, जैसे फ्रीडम फाइटर हैं, एनसीसी कैंडिडेट हैं, स्पोर्ट्स के कैंडिडेट हैं, या फिर जो और कुछ छूट मिलता है, कहीं जगह से वेटेज मिलता है, आप जहाँ से पढ़ाई किए हों उसके आधार पर भी, जैसे आप देखेंगे कि जो प्रोफेसर राजेंद्र सिंह रज्जू भैया वाला जो विश्वविद्यालय यूनिवर्सिटी है, उससे जो संबंध होते हैं विद्यालय, तो ये नंबर आपके रिटर्न वाले जो नंबर आपके रहेंगे उसमें जुड़ जाएंगे पहले ही, cut off बनने से पहले ये नंबर जुड़ जाते हैं। ठीक है, तो वीडियो को आप लोग प्लीज़ लाइक शेयर कर दीजिएगा, और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। आगे हम लोग सुपर टेट, यूपी टेट और सी टेट की प्रिपरेशन प्रैक्टिस सेट हमारे इस चैनल के माध्यम से आपको मिलते रहते हैं, तो आप सभी को हमारे चैनल से ज़रूर जुड़ना है। धन्यवाद।